हेलो पेरेंट्स, आप लोग कैसे हैं? मैं पूजा GyanSrijan Academy में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम लोग देखेंगे maths worksheet for the LKG classes. Math की वर्कशीट LKG क्लासेस के लिए कैसे तैयार की जाती है, किस तरह से बच्चों को उसको प्रैक्टिस करवाया जाता है, उस प्रैक्टिस करवाने किस तरह की वर्कशीट उनके लिए तैयार की जाती है। क्योंकि वो लोग छोटे बच्चे होते हैं तो उनके लिए कोई स्पेशल एक्टिविटी, स्पेशल वर्कशीट भी तैयार की जाती है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि मैं और न्यू न्यूज़ आइडियाज़ बच्चों को पढ़ाने के लिए आपके पास लेके आ सकूं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं math worksheet for the class LKG. Okay, class LKG में बच्चों को हम लोग सिर्फ कॉन्सेप्ट सिखाते हैं। देखिए, सबसे पहला वर्कशीट जो हम लोग सिखाते हैं क्या, लॉन्गर वन, मतलब साइज, साइज क्या है, छोटा है बड़ा है, किस तरह का, इस तरह से बच्चे को अंडरस्टूड करवाते हैं। देखिए यहाँ पर एक वर्कशीट मैंने तैयार किया है, circle the longer object in each box. It means इस तरह के आप बड़े छोटे चीज बना के दीजिएगा, उसमें से वो सर्कल करेगा। आप बड़े चीज को सर्कल करने बोलिएगा तो आइडेंटिफाई करके वो बड़े चीज को सर्कल करेगा, छोटे को बोलिएगा तो छोटे को। इस तरह से एक बार आप बड़े बड़े सर्कल, बड़े ऑब्जेक्ट के लिए सर्कल करवाइए, फिर छोटे सर्कल, छोटे ऑब्जेक्ट के लिए सर्कल करवाइए। नेक्स्ट है tick the long object and the cross out the short one. Okay, तो जो बड़ा है उसे टिक करना है। तो बच्चे को ये भी नहीं पता होता है टिक कैसे किया जाता है, तो वो सब चीज हम लोग को सिखाते हैं इसमें। टिक करना, क्रॉस करना, छोटे ऑब्जेक्ट को क्रॉस करना है तो बच्चा अपने आप आइडेंटिफाई करेगा कि छोटे ऑब्जेक्ट को क्रॉस करना है, cross means cut. Okay, comparison करेगा, बड़ा कौन सा है छोटा कौन सा है, आप देख रहे हो। इस तरह की आपको वर्कशीट वाली कॉपी भी, नोटबुक भी मार्केट में अवेलेबल है, तो आप वो भी खोज करके यदि मार्केट में आपको मिल जाए तो आप परचेज कर सकते हो और खुद से भी तैयार कर सकते हो, क्योंकि पिक्चर ड्रॉ करना थोड़ी मुश्किल होती है, लेकिन आप जरूरी नहीं कि सेम पिक्चर ड्रॉ करो, आप अलग अलग कुछ भी, मतलब आसान सी पिक्चर में से जैसे ट्री बनाना, बॉल बनाना, ये सब आसान सी पिक्चर आप वैसे भी ड्रॉ करके कर सकते हो। जैसे बैलून बनाना, circle the lighter object in each box. इसमें क्या है देखिए, circle the lighter, lighter mean कौन सा हल्का चीज है, कौन सा भारी चीज है, इस तरह के भी ऑब्जेक्ट करके मैंने सर्कल करवाया है। देखिए मैंने, okay, balloon is lighter than the ball. ये तो बच्चे को धीरे धीरे ये चीज हम लोग सिखाते हैं, सिखा के उसके ये चीज़ बच्चे खुद भी टच करके फील करके महसूस करते हैं कौन सा लाइटर ऑब्जेक्ट है। ये सब बहुत ईजिली वो लोग बता देते हैं। और नहीं है तो आप उसको वो चीज़ ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करवाइए। बैलून से बच्चे खेलते हैं, बॉल से बच्चे खेलते हैं, तो वो लोग बता देंगे कि कौन सा हल्का है, कौन सा भारी है, लाइटर। और एंड द वर्ड, जैसे हम लोग हिंदी भाषा भाषी है तो उसे ये वर्ड भी इंट्रोड्यूस हम लोग को करवाना होता है, lighter and heavier and longer and the shorter. Okay, these are the words. इस तरह करके हम लोग वर्ड भी धीरे धीरे उसके इंट्रोड्यूस करवाते हैं। ओके, अब देखिए इसमें से क्या करना है, circle the object that are out of the box. Okay, तो अब बच्चे अपनी समझदारी से कौन सा चीज सामान बॉक्स के अंदर है, कौन सा सामान बॉक्स के अंदर बाहर है, इस तरह से सर्कल करेंगे। Okay, thicker and the thinner. Okay, इसमें थिकर एंड थिनर, एक को थिक को टिक करना है, थिन को क्रॉस करना है। ओके, नाउ अब बच्चे को काउंटिंग भी आ गई है, तो काउंटिंग आ गई है तो हम लोग ऑब्जेक्ट को काउंट करवाना सिखाएँगे। पहले तो बच्चे को जैसे हम लोग, अ, count the number and write भी देते हैं, लेकिन उसके पहले ये सर्कल, क्योंकि बच्चे में कॉन्फिडेंस नहीं आती है कि वो हम उसे फाइव बोले तो फाइव लिख देगा, फोर बोले तो फोर लिख देगा। इसलिए सबसे पहले हम लोग काउंट द नंबर के लिए ये, ये ऑप्शन, ये मेथड यूज करते हैं। जैसे इसमें मैंने दो तीन ऑप्शन दे रखा है, बच्चा काउंट करेगा one kite, one kite it means उसे कहाँ सर्कल करना है, वन टू थ्री वन पे सर्कल किया। उसी तरह और सारे ऑब्जेक्ट्स ड्रॉ करके आप ऑप्शन दे दीजिए। उसके बाद जब ऑप्शन पे अच्छा से लिखने से उसे वन टू की काउंटिंग बहुत बढ़िया से फिफ्टी तक लिख ले, तब उसे फिर आप काउंट द नंबर करके दीजिए। ओके, अब मोर और लेस कि कौन से प्लेट्स में देखिए कौन से किसमें ज़्यादा फ्लावर्स है, किसमें कम फ्लावर है, इस तरह करके आप टिक करने के लिए बच्चे को समझाइए कि जिसमें कम है उसको टिक करना है या जिसमें ज़्यादा है उसको सर्कल करना है। ये आपके ऊपर डिपेंड करते हैं आप बच्चे को किस तरह से समझा रहे हैं। ऐसे बच्चे ये सिर्फ, सिर्फ हिंट करनी होती है बच्चे को कि, अ, मोर वाला करना है या लेस वाला करना है, वो आपको जैसे करवाना है, लेस करवाना है तो बच्चे को ये बताइए बेटा लेस को टिक करना है या सर्कल करना है, तो वो अपने आप ये सब चीज़ और ये सब करने में बहुत मज़ेदारी आत-, मज़े आती है बच्चे लोग को और बच्चे बहुत खुशी खुशी करते हैं, क्योंकि वो जो एक रिपीटेशन वर्क होती है, वन टू लिख लो बेटा, वन टू लिख लो, वन टू ट्वेंटी लिख लो, उसमें बच्चे बहुत बोर होते हैं। तो इस तरह से बच्चे को counting more and less, greater and, uh, lesser और थिक एंड थिनर, ये सब चीज़ क्लियर हो जाती है। ओके, नेक्स्ट मूव। अब इतना वर्कशीट करने के बाद बच्चे को इतना वर्कशीट करते करते बच्चे one to fifty, one to hundred वो काउंटिंग आप बच्चे को हम लोग सिखा लेते हैं। और उसके बाद जब इस तरह के वर्कशीट वगैरह कंप्लीट हो जाए, इस बच्चे इस तरह के वर्कशीट बच्चे जब कंप्लीट कर ले तो नेक्स्ट हम लोग, अब आपको पहले ही मैंने बताया था, पहले ऑप्शन देके हम लोग काउंटिंग करवाते हैं, फिर उसके बाद अब देखिए यहाँ मैंने फिल बॉक्सेस वाला दिया है, जैसे वन डॉग, तो बच्चे को यहाँ नंबर लिखना है one, three duckling, sorry three chicks. Okay, इस तरह से छोटे छोटे पिक्चर ड्रॉ करना भी बहुत आसान है, बहुत बड़ी मुश्किल नहीं है। उसके बाद matching with the numbers and objects. Okay, मैंने यहाँ ऑब्जेक्ट ड्रॉ कर रहा है, उसके साथ बच्चे को मैचिंग, और मैचिंग भी बहुत लेंदी नहीं कि एक यहाँ दिए और एक डाउनवर्ड दे दिए, उसके नियर ऑब्जेक्ट, जैसे मैंने देखो यहाँ पर, देखिए यहाँ पर मैंने नियर नियर दिया है, ज्यादा बच्चे को ढूंढने के लिए ऊपर नीचे नहीं करना पड़ेगा। ओके, अब देखिए इसमें भी count the number and circle the correct one. Two pineapple, तो कहाँ सर्कल करना है बच्चे को, दो पे सर्कल करना है। उसी तरह सारे काउंटिंग करते करते जो सही ऑप्शन है उस पे बच्चे सर्कल करेंगे। ओके, अब देखिए अब आई न्यू टाइप ऑफ वर्कशीट, इतना बच्चा कर ले तो अब यहाँ पर बच्चे थोड़ा कॉन्फिडेंट रहते हैं वन टू के काउंटिंग के बारे में। अब आया read the number and circle the circle those many object. Okay, अब बच्चे यहाँ पर रीड करेंगे सेवन और यहाँ पर सेवन ऑब्जेक्ट को सर्कल करेंगे, one two like this, one two three four five six seven. Okay, और एक और होती है, जैसे मैंने यहाँ पर सेवन लिखा है तो सेवन ऑब्जेक्ट्स बच्चे को ड्रॉ करना है, तो ऑब्जेक्ट्स में बच्चे जनरली स्टैंडिंग लाइन और सर्कल ही ड्रॉ कर पाते हैं, तो यहाँ मैंने सेवन लिख दिया तो बच्चे one two three four five six seven, seven laddu, seven circle या seven standing line, seven sleeping line ऐसे ड्रॉ करेंगे। इस तरह से भी आप देख सक, दे सकते हो। Two, two brinjals, two circle या take, okay, one, one oranges. Okay, अब, अब हम लोग आ गए हैं मिसिंग नंबर फिल करने के लिए। बच्चे को वन टू आ गई है। अब इस तरह से आप या तो full one to fifty, one to twenty इस तरह करके मिसिंग नंबर दे सकते हैं। यहाँ पर मैंने अलग अलग करके दिया है, एक एक लाइन करके इस तरह वर्टिकल वे में दिया है। ओके, देखिए, और हम लोग एक full one two three four five six seven eight उसमें मिसिंग करके दे सकते हैं, मतलब होल काउंटिंग जो होती है वन टू हंड्रेड उसमें मिसिंग करके दे सकते हैं। और इस तरह से भी वन टू फाइव है इसमें मिसिंग है, सिक्स टू टेन है उसमें मिसिंग है। ओके, अब देखिए मैंने यहाँ काउंटिंग नंबर राइट, हाँ जब भी बच्चे को आप नंबर राइट करवाइए, नंबर लिखवाइए वन टू टेन, तो ये वंस और टेंस जरूर दीजिए। इससे क्या होता है, बच्चे को आगे चल के एडिशन सब्ट्रैक्शन में सुविधा होती है। अब बच्चे को वंस और टेंस की कॉन्सेप्ट क्लियर होती है। जब बच्चा यहाँ टेन लिखता है तो उसे पता होता है वंस के नीचे जीरो लिखना है, टेंस के नीचे वन लिखना है। Okay, fill in the missing numbers and देखिए अब आया राइट द नंबर. अब बीच बीच में से बच्चों को नंबर जैसे twenty one to thirty, thirty five to forty five, इस तरह से बच्चे को हम लोग लिखने देंगे तो बच्चे बीच बीच से जब उठा के लिखेंगे तो उसे एकदम वन टू हंड्रेड के बीच में जो काउंटिंग होती है वहाँ, मतलब इस तरह से बहुत सारे प्रैक्टिस करने में उसकी काउंटिंग क्लियर हो जाती है, वो मिस्टेक बहुत कम कम करते हैं। अब read the, read the number and circle those many object. Okay, वही फाइव, फाइव यहाँ लिखा है तो फाइव सर्कल को पहले भी मैंने ये वर्कशीट यहाँ पर पहले करवाई है। ओके, अब देखिए यहाँ पर आफ्टर एंड बिफोर, अब हम लोग आफ्टर एंड बिफोर को इंट्रोड्यूस करवाया है, लेकिन उसके लिए मैंने एक ये वन जीरो टू टेन एक स्लीपिंग लाइन दे करके, जिसको लाइन लाइनिंग पे आफ्टर एंड बिफोर, इससे क्या होता है बच्चे को समझने में सुविधा होती है। जैसे टू है, टू, टू के बाद क्या है, टू के आफ्टर थ्री, वन, वन के बाद वन के बाद टू। बच्चा देख देख के करता है तो उसे कॉन्फिडेंस आती है, गलती होने के चांसेस भी कम होती है और बच्चे को समझ में ज्यादा आती है। ये इन बिटवीन है। इसी तरह आफ्टर एंड, पहले हम लोग बिटवीन से स्टार्ट करते हैं, उसके बाद आफ्टर एंड बिफोर भी इंट्रोड्यूस करवाते हैं। अब देखिए यहाँ पर ठीक रिवर्स पैटर्न में दिया, दिया है मैंने, जैसे यहाँ पर थ्री मैंने लिख दिया है, इसे थ्री ऑब्जेक्ट ड्रॉ करना है। ओके, सारा नंबर्स दिया हुआ है और बच्चे को ऑब्जेक्ट्स ड्रॉ करना है। तो इस तरह से बच्चे को ड्राइंग बनाने की भी क्या जो होती है, मतलब इच्छा होती है, वो भी पूरी होती है। इसमें बच्चे को ये भी नहीं रहता कि गंदा ड्राइंग हो या अच्छा ड्राइंग हो, और कुछ कुछ जो बनाने की उनकी मन की इच्छा होती है वो भी पूरी होती है और बच्चे लोग खुशी खुशी बनाते हैं। अब नेक्स्ट कम्स आफ्टर। ओके, मैंने आपको बताया था बिटवीन, बिटवीन के बाद आफ्टर, आफ्टर के बाद फिर बिफोर, इस तरह से हम लोग वर्कशीट और भी करवाते हैं। जैसे आफ्टर है, आफ्टर बिफोर करवाने में थोड़ा सा हम लोग टाइम लेते हैं क्योंकि बिफोर करने में बच्चे को बहुत कंफ्यूजन होता है, इसलिए बिटवीन, आफ्टर, काउंटिंग वगैरह सब क्लियर हो जाती है। तो लास्ट में बिफोर करवाते हैं। ओके, जब बैकवर्ड काउंटिंग भी बच्चे को थोड़ी थोड़ी आने लगती है, वन टू टेन बैकवर्ड कर कर जब one to ten backward counting बच्चे अच्छे से लर्न कर लेते हैं तब हम लोग बिफोर करवाते हैं, जिससे बच्चे को क-, आ, मतलब, आ, मतलब ये परेशानी नहीं होती कि मुझे आता नहीं, नहीं तो नहीं आने के डर से बच्चे लोग कुछ करते नहीं है। इसलिए उसे ये मन में बात ना है कि मुझे आता नहीं है, इसलिए हम पहले बिफोर बैकवर्ड काउंटिंग करवाने के बाद बिफोर इंट्रोड्यूस करवाते हैं। ओके ओके पेरेंट्स, मेरे ख्याल से इतनी वर्कशीट काफ़ी है। और ने, नेक्स्ट सीरीज के लिए आप मेरी नेक्स्ट वीडियो देखते सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिले। और वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा और एक लाइक जरूर दीजिएगा।